नमस्कार दोस्तों, मैं छवि Shikshaगढ़ में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक महत्वपूर्ण टॉपिक वर्ब के बारे में। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं क्या वर्ब क्या होता है। तो देखिए भाई, अगर मैं वर्ब का बात करूं तो इनको हिंदी में बोला जाता है क्या, क्रिया। वर्ब को हिंदी में बोलते हैं क्या जी, क्रिया। तो देखिए भाई, इनका अगर परिभाषा का बात करूं तो जिस शब्द से आपका काम के करने, काम के करने या काम के होने का बोध हो, क्या बताया मैंने, जिस शब्द से आपका काम के करने या काम के होने का बोध हो, ऐसे शब्दों को बोलते हैं हम क्या, वर्ब या क्रिया। इसको आसान भाषा में ऐसे समझिए, जो भी काम हम करते हैं या जो भी काम होता है वो सारा क्या है, एक क्रिया है। क्या बताया मैंने, जो भी काम हम करते हैं या जो भी काम होता है वो उसको बोलते हैं हम क्या, क्रिया। ठीक, तो क्या बात समझ में आ रही है? तो आपका जिस शब्द से काम के करने या काम के होने का बोध हो, ऐसे शब्दों को हम बोलते हैं क्या, वर्ब या क्रिया। जैसे एग्जाम्पल से देखिए, a, a farmer is working, working in the, in the field. तो देखिए भाई, फार्मर जो किसान है आपका क्या कर रहा है जी, काम कर रहा है। कहाँ, खेतों में आपका, फील्ड में आपका काम कर रहा है। तो देखिए हाँ, आपका इज और आपका ये वर्किंग क्या है जी, ये दोनों हमारे क्या है, क्रिया है। कि आपका वर्किंग आपका मेन वर्ब है, प्रिंसिपल वर्ब है, मुख्य क्रिया है। इज जो है भाई आपका क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब है। तो a farmer is working in the field, इसमें आपका इज और वर्किंग क्या है जी, आपका क्रिया है। ठीक, तो आपका काम के करने या काम के होने का बोध हो, ऐसे शब्दों को हम बोलते हैं क्या, क्रिया। अगर इनका टाइप्स का बात करूं तो ये दो टाइप के होते हैं भाई। एक होता है क्या हमारा प्रिंसिपल वर्ब, दूसरा होता है क्या हमारा ऑक्सिलरी वर्ब। ठीक, तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्या प्रिंसिपल वर्ब। प्रिंसिपल वर्ब, तो देखिए भाई, जो वर्ब वाक्य में वाक्य के सब्जेक्ट के साथ मिलकर, क्या बताया मैंने, जो वर्ब वाक्य में वाक्य के सब्जेक्ट के साथ मिलकर अपना एवं वाक्य के अर्थ को स्पष्ट करता है, ऐसे शब्द को, ऐसे वर्ब को हम बोलते हैं क्या, प्रिंसिपल वर्ब। जैसे एग्जांपल से समझिए, जैसे मैं बोलूं he reads, he reads, they play cricket, they play cricket. तो देखिए भाई, यहाँ आपका अगर मैं बात करूं रीड्स का और यहाँ आपका प्ले, तो ये क्या कर रहा है जी, वाक्य में सब्जेक्ट के साथ मिलकर क्या कर रहा है, ये आपका ही और ये आपका दे क्या है जी, सब्जेक्ट है। तो रीड्स और प्ले क्या कर रहा है, वाक्य में वाक्य के सब्जेक्ट के साथ मिलकर आपका क्या कर रहा है, वाक्य के अर्थ को स्पष्ट कर रहा है।
तब यहाँ आपका रीड्स और यहाँ आपका प्ले क्या है जी, मुख्य क्रिया है, मेन वर्ब है। जैसे मैं बोलूँ he reads they play cricket, इसका मतलब क्या है जी, वह पढ़ता है, वे क्रिकेट खेलते हैं। तो वाक्य का अर्थ स्पष्ट हो रहा है? हाँ बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है, ठीक। तो ये तो बात हुआ भाई प्रिंसिपल वर्ब का। इनको हम दो भाग में बांट सकते हैं। एक होता है क्या आपका ट्रांजिटिव वर्ब या सकर्मक, दूसरा होता है भाई इंट्रांजिटिव वर्ब या अकर्मक। तो देखिए भाई ट्रांजिटिव वर्ब क्या होता है, तो ट्रांजिटिव वर्ब ऐसे वर्ब जिनमें वाक्य के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए क्या हो जी, ऑब्जेक्ट का जरूरत हो। क्या बताया मैंने, ऐसे वर्ब जिनमें वाक्य का अर्थ को स्पष्ट करने के लिए ऑब्जेक्ट का जरूरत हो, ऐसे वर्ब को हम बोलते हैं क्या, ट्रांजिटिव वर्ब या सकर्मक क्रिया। जैसे एग्जाम्पल से देखिए, जैसे एग्जाम्पल में बोलूं पहला, he reads a book, he reads a book. दूसरा मैं बोलूं दे प्ले फुटबॉल। तो देखिए भाई यहाँ आपका he reads a book, they play football. तो देखिए भाई ही रीड्स या फिर दे प्ले, इतना भी अगर हम बोले तो वाक्य क्या है जी, करेक्ट है, सेंटेंस आपका करेक्ट है, गलत नहीं है, पर क्या हो रहा है उससे अर्थ स्पष्ट नहीं हो रहा है। जैसे मैं बोलूं ही रीड्स, तो ही रीड्स भाई उससे पढ़ रहा है, पर क्या पढ़ रहा है हमें नहीं पता, अर्थ स्पष्ट हो रहा है क्या नहीं। लेकिन अगर हम बो-, मैं बोलूं क्या ही रीड्स अ बुक, वह पुस्तक पढ़ता है, ठीक, तो क्या हो रहा है जी, इससे वाक्य क्या हो रहा है, वाक्य का अर्थ स्पष्ट हो रहा है। उसी तरह से भाई दे प्ले फुटबॉल, तो वो क्या करते हैं जी, फुटबॉल खेलता है। अगर मैं सिर्फ बोलूं दे प्ले, वह खेलता है, क्या वाक्य का अर्थ स्पष्ट हो रहा है क्या? नहीं, वाक्य करेक्ट है, दे प्ले करेक्ट है, नो डाउट, पर अर्थ स्पष्ट नहीं हो रहा है। उसके साथ हम अगर वर्ब का ऑब्जेक्ट का प्रयोग कर दे तब क्या होता है जी, वाक्य का अर्थ स्पष्ट हो जाता है। जैसे मैं बोलूं दे प्ले फुटबॉल, वह फुटबॉल खेलता है, इसका मतलब क्या है जी, आपका अर्थ जो है स्पष्ट हो रहा है, हाँ बिल्कुल हो रहा है, ठीक। तो he reads a book, they play football. तो यहाँ देखिए भाई वर्ब क्या, वर्ब क्या कर रहा है जी, यहाँ आपका वर्ब को किसका जरूरत पड़ रहा है, वाक्य के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए आपका ऑब्जेक्ट का जरूरत पड़ रहा है भाई। तो यहाँ आपका he reads a book, they play football, ये क्या है जी, आपका सकर्मक क्रिया है, ठीक, ट्रांजिटिव वर्ब है। दूसरा मैंने बताया था भाई क्या, इंट्रांजिटिव वर्ब या अकर्मक क्रिया। तो ऐसे शब्द या ऐसे वर्ब जिन्हें क्या हो जी, वाक्य का अर्थ स्पष्ट करने के लिए क्या हो, ऑब्जेक्ट का जरूरत ना हो, मतलब बिना ऑब्जेक्ट का, सिर्फ वो क्या है जी, क्रिया ही क्या है, इटसेल्फ सफिशिएंट है वाक्य के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए। तो देखिए भाई इसमें सिर्फ आपका क्या होता है जी, वर्ब क्या होता है, सफिशिएंट, सिर्फ वर्ब बस रहता है, इसमें आपका ऑब्जेक्ट नहीं रहता है या ऑब्जेक्ट का जरूरत नहीं पड़ता है। तो ऐसे वर्ब, ऐसे वर्ब जो वाक्य का अर्थ, अर्थ को स्पष्ट करने के लिए क्या हो जी, ऑब्जेक्ट का जरूरत ना पड़े, ऐसे वर्ब को हम बोलते हैं क्या, इंट्रांजिटिव वर्ब या अकर्मक क्रिया। जैसे मैं बोलूं आई लाफ, आई लाफ, जैसे मैं बोलूं he is sleeping, he is sleeping.
तो देखिए भाई, मैं हंसा या मैं मैं हंसता हूँ, ही इज स्लीपिंग, वह सो रहा है। तो देखिए भाई, यहाँ लाफ और यहाँ आपका स्लीपिंग, ये क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। यहाँ हमें किसी ऑब्जेक्ट का जरूरत नहीं है, ये अपने आप में क्या है जी, दोनों अपने आप में सफिशिएंट है। उसी तरह से देखिए भाई, यहाँ आपका इसका जैसे मैंने बताया था, यहाँ आपका रीड्स और यहाँ आपका प्ले क्या है जी, इन्हें ऑब्जेक्ट का जरूरत पड़ता है। तो यहाँ आपका रीड्स और यहाँ आपका प्ले क्या है जी, ट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक। जबकि यहाँ आपका लाफ और स्लीपिंग ये क्या है जी, इंट्रांजिटिव वर्ब है, इन्हें वर्ब का जरूरत नहीं पड़ता है, ठीक। तो ये हुआ भाई हमारा क्या, प्रिंसिपल वर्ब, ठीक। चलिए अब इसके बाद हम देखते हैं क्या, ऑक्सिलरी वर्ब। दूसरा जो हमारा टाइप होता है ऑक्सिलरी वर्ब या सहायक क्रिया, चलिए उसको हम देखते हैं। तो दूसरा देखिए भाई, ऑक्सिलरी वर्ब या सहायक क्रिया, जो वर्ब वाक्य में सब्जेक्ट और प्रिंसिपल वर्ब या सब्जेक्ट और किसी नाउन या एडजेक्टिव के साथ मिलकर अपना एवं वाक्य का अर्थ स्पष्ट करे, उसे हम बोलते हैं क्या, ऑक्सिलरी वर्ब। क्या बातें स्पष्ट हो रही है? एक बार और देखिए भाई, जो वर्ब आपका वाक्य में सब्जेक्ट और प्रिंसिपल वर्ब या सब्जेक्ट और किसी नाउन या एडजेक्टिव के साथ अपना एवं वाक्य के अर्थ को स्पष्ट करे, उसे हम बोलते हैं क्या, ऑक्सिलरी वर्ब। जैसे देखिए एग्जांपल से समझिए, he is reading, Jaya has gone. तो देखिए भाई, यहाँ आपका रीडिंग जो है आपका क्या है, मेन वर्ब है, और ही देखिए भाई सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है। तो देखिए यहाँ आपका इज, इज जो है क्या है जी, ऑक्सिलरी वर्ब है। तो देखिए भाई यहाँ आपका इज जो है क्या कर रहा है जी, सब्जेक्ट और मेन वर्ब के साथ मिलकर वाक्य के अर्थ को क्या कर रहा है, स्पष्ट कर रहा है, ठीक। तो ही इज रीडिंग मतलब वह पढ़ रहा है। उसी तरह से देखिए भाई, जया हैज गॉन, तो यहाँ आपका देखिए गॉन जो है भाई मेन वर्ब है, जया देखिए ये सब्जेक्ट है, हैज क्या है जी, यहाँ आपका ऑक्सिलरी वर्ब का कार्य कर रहा है। तो यहाँ आपका सब्जेक्ट और मेन वर्ब के साथ जो ऑक्सिलरी वर्ब है हैज, वो क्या कर रहा है जी, वाक्य के अर्थ को क्या कर रहा है, स्पष्ट कर रहा है, या वाक्य को क्या कर रहा है, पूरा कर रहा है। तो यहाँ आपका इज, यहाँ हमारा इज और यहाँ आपका क्या जी हैज, हमारा क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब है, ठीक। तो देखिए भाई ये तो बात हुआ ऑक्सिलरी वर्ब का। ऑक्सिलरी वर्ब को हम चार भागों में और बांट सकते हैं। एक आपका verb to be, verb to have, verb to do और आपका मॉडल वर्ब्स। तो देखिए भाई वर्ब टू बी, तो बी इनके अंतर्गत आपका पांच चीजें आती है। क्या क्या, एक आता है आपका is, am, are, was, were. तो ये पांच चीजें इनके अंतर्गत आता है भाई। वर्ब टू बी, बी के अंदर आपका पांच चीजें आता है, क्या क्या, is, am, are, was, were. उसी तरह से देखिए भाई वर्ब टू हैव, हैव के अंदर आपका तीन चीजें आता है, क्या क्या, हैव, हैज, हैड, ये तीन चीजें इनके अंतर्गत आता है। अगर मैं बात करूं वर्ब टू डू का, तो डू के अंतर्गत आपका तीन चीजें आता है भाई, क्या क्या, एक आता है आपका डू, डस और डिड, ये तीन चीजें इनके अंतर्गत आता है। ठीक, मॉडल वर्ब के अंतर्गत देखें तो इनके अंतर्गत देखिए क्या क्या चीजें आते हैं। तो एक आता है आपका क्या जी, can, could, shall, should, will, would, may, might, need, dare, used to, ought to और लास्ट हमारा क्या, मस्ट। तो देखिए भाई ये आपका इनके अंतर्गत देखिए मॉडल वर्ब में आपका तेरह आता है। क्या क्या, can, could, shall, should, will, would, may, might, need, dare, used to, ought to, must. तो ये तेरह चीजें भाई, तेरह चीजें इनके अंतर्गत आता है। ठीक, मॉडल वर्ब के अंदर। और बाकी जो चीजें भाई बी के अंदर ये पांच, हैव के अंदर ये तीन और आपका डू के अंदर ये भी तीन। ठीक, तो टोटल इन टोटल अगर बात करूं ऑक्सिलरी वर्ब का, तो टोटल आपका ऑक्सिलरी वर्ब होता है क्या, ट्वेंटी फोर होता है। इन सबको इन सबको एक साथ मिलाकर बोल दिया जाता है क्या जी, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। ये जो चौबीस टाइप है इनको एक साथ बोला जाता है क्या, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। तो चलिए भाई, अगर देखिए वर्ब टू बी इनके इन, इनमें अगर बात करूं तो इनमें आपका वर्ब प्लस आईएनजी इसका प्रयोग किया जाता है। मतलब अगर आप is, am, are, was, were का प्रयोग कर रहे हैं तब आपका इनके साथ वर्ब के साथ आईएनजी का प्रयोग किया जाता है। ठीक, जैसे देखिए एक एग्जांपल में बता था, ही इज रीडिंग, तो देखिए भाई इज के साथ देखिए ये आपका वर्ब, वर्ब में आपका लगा क्या, आईएनजी। ठीक, उसी तरह से verb to have, verb to have के साथ आपका हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। वर्ब का अगर मैं बात करूं तो भाई तीन फॉर्म होते हैं, क्या क्या, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड फॉर्म। जैसे मैं बात करूं write, wrote, written, read, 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 go, went, gone, इस तरह का भाई, राइज, रोज, राइजन, इस तरह का। तो आपका अगर मैं वर्ब का बात करूं तो तीन टाइप का होता है, first form, second form, third form. काफी सारे होते हैं, उसको आप कोई बुक से देख लेना। ठीक, तो देखिए भाई हैव के साथ यहाँ वर्ब का हम थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, मतलब हैव, हैज, हैड, इनके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है हमेशा। जैसे देखिए, जैसे कि ये एग्जांपल है, जया हैज गॉन, तो देखिए भाई हैज के साथ हमने गॉन, जैसे मैंने बताया ना गो वेंट गॉन, तो गॉन क्या है जी, गो का थर्ड फॉर्म है, तो गो वेंट गॉन। तो देखिए हैज के साथ गॉन का प्रयोग किया गया, वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। ठीक, उसी तरह से देखिए भाई वर्ब टू डू, इनके अंतर्गत डू डज डिड आता है।
और इनके साथ हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। उसी तरह से भाई देखिए मॉडल वर्ब, मॉडल वर्ब के साथ भी आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। पर आपका अगर, परंतु अगर आपका मॉडल वर्ब के साथ, मॉडल वर्ब के साथ अगर आपका हैव है, ठीक, मॉडल वर्ब के साथ हैव है, मतलब इनके साथ जैसे मैं बोलूँ कैन है, कुड है, शैल है, इस तरह का, तब आपका इनके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। क्या बात समझ में आ रही है? अगर मॉडल वर्ब है तब हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे, जैसे कैन है तो हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे। पर देखिए भाई अगर आपका इनके साथ हैव का प्रयोग है, मतलब जैसे मैं बोलूँ कैन है, कुड है, इस तरह का, तब आपका प्रयोग होता है किसका, वर्ब का थर्ड फॉर्म का। ठीक, ये तो बात हुआ भाई इनका। एक और दो पॉइंट आपको जो जानना चाहिए वो ये है, जैसे देखिए ये यूज्ड टू, आउट टू, तो ये हमेशा टू उनके साथ में रहता है भाई। यूज्ड के साथ क्या है जी, टू, आउट के साथ टू, ये इनके साथ में रहता है। आपका पिछले साल एसीएफ के, एसीएफ में एक क्वेश्चन पूछा गया था, शायद इससे था, आउट से था शायद, उसमें पूछा गया था कि आउट के साथ किसका प्रयोग किया जाता है, चार ऑप्शन था जिसमें टू भी था, ठीक, तो टू हमारा क्या होगा जी, उसमें करेक्ट आंसर होगा। ठीक, तो इसको आपको याद रखना है भाई, यूज्ड के साथ टू, आउट के साथ टू का प्रयोग किया जाता है। ठीक, तो ये तो बात हुआ भाई हमारा क्या, ऑक्सिलरी वर्ब। चलिए अब हम इसके बाद देखते हैं क्या कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिससे आपका एग्जाम में क्वेश्चन जो है फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में या सेंटेंस करेक्शन के फॉर्म में पूछा जाता है। मतलब आपको वर्ब का जो प्रयोग है उनको पूछा जाता है, मतलब कब आपको सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करना है, कब आपको प्लूरल वर्ब का प्रयोग करना है, ये कुछ चीज़ें हम अभी देखते हैं। ठीक, कुछ पॉइंट्स हम इसको देखते हैं, तो चलिए एक एक करके हम वो पॉइंट्स देखते हैं भाई। तो देखिए भाई पहला पॉइंट देखिए, जब आपका दो या दो से अधिक सब्जेक्ट, समझ पा रहे हैं, दो या दो से अधिक सब्जेक्ट एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, ठीक, आपका दो या दो से अधिक सब्जेक्ट एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, तब हम, तब हम ऐसे केस में हमेशा प्रयोग करते किसका, प्लूरल वर्ब का भाई, प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जांपल से देखिए, you he and I dash going this way. तो देखिए भाई आपका मैंने क्या बताया था जी, दो या दो से अधिक सब्जेक्ट जब आपका कंजंक्शन एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है तब हम प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। तो देखिए भाई you he and I dash going this way, तो देखिए भाई यहाँ किसका प्रयोग होगा जी, एम का होगा कि आर का होगा। ठीक, तो देखिए भाई यहाँ आपका एंड है, एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है ये तीन वर्ब, ठीक, तब हम करते हैं किसका, प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ आपका एम का प्रयोग ना हो करके, एम का प्रयोग ना हो करके किसका प्रयोग होगा जी, आर का प्रयोग करेक्ट होगा भाई। तो यहाँ आर का प्रयोग करेक्ट होगा। ठीक, you he and I are going this way. ठीक, तो आप क्या बात आपको समझ आ रही है? मैंने क्या बताया था कि दो या दो से अधिक सब्जेक्ट जब आपका कंजंक्शन एंड के द्वारा जुड़ा है तब हम प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। देखिए भाई, दो या दो से अधिक सब सब्जेक्ट है, एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है तो प्लूरल वर्ब का हम प्रयोग करेंगे। ठीक, उसी तरह से देखिए भाई, Ram and Mohan dash done this work. तो देखिए भाई, यहाँ आपका राम और मोहन दो सब्जेक्ट है, एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, तब हम प्रयोग करेंगे किसका? प्लूरल वर्ब का। हैज का प्रयोग नहीं करेंगे। यहाँ हमारा किसका प्रयोग करेक्ट होगा जी? हैव का प्रयोग करेक्ट होगा। ठीक, तो, तो बात हुआ भाई पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर आपका दो सिंगुलर नाउन, जो आपका दो सिंगुलर नाउन है वो आपका कंजंक्शन अगर एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, ठीक, एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है और आपका एक सिंगुलर नाउन के पहले क्या है जी? कोई आर्टिकल है, समझ पा रहे हैं? आपका दो सिंगुलर नाउन है, ठीक, और दोनों जो है एंड, एंड जो है आपका कंजंक्शन ये वाला, उनके द्वारा अगर जुड़ा हुआ है और एक सिंगुलर नाउन के पहले, मतलब आपका एक सिंगुलर नाउन के पहले आर्टिकल का प्रयोग ए एन द का प्रयोग किया गया है, ठीक, तब हम, तब हम दोनों नाउन को, दोनों नाउन के व्यक्ति को हम क्या मानते हैं जी? जो आपका दो सिंगुलर नाउन है उन दोनों को हम क्या मानेंगे? एक ही चीज मानेंगे, एक ही व्यक्ति मानेंगे। समझ पा रहे हैं आपका? दो अगर सिंगुलर नाउन है, एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, एक नाउन के पहले अब आपका आर्टिकल ए एन द का प्रयोग किया गया है, तब हम, तब हम क्या मानेंगे? एक ही व्यक्ति मानेंगे। दोनों सिंगुलर नाउन को हम क्या मानेंगे? एक ही व्यक्ति मानेंगे। और चूंकि हम एक ही व्यक्ति मान रहे हैं, इस कारण हम सिंगुलर वर्ब या एक वचन क्रिया सिंगुलर वर्ब का हम प्रयोग करेंगे। जैसे एग्जांपल देखिए, the headmaster and teacher dash present in the class. तो देखिए भाई आपका, देखिए दो आपका क्या है जी, सिंगुलर नाउन है, हेडमास्टर और टीचर क्या है, सिंगुलर नाउन है, एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, और एक देखिए एक आपका सिंगुलर नाउन के पहले द का प्रयोग किया गया। दैट मीन्स यहाँ हम, यहाँ आपका the headmaster and teacher ये दोनों क्या है जी, एक ही व्यक्ति है। आपका the headmaster and teacher क्या है, दोनों एक ही व्यक्ति है। तो अब हम किसका प्रयोग करेंगे, सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो देखिए भाई यहाँ आपका इज का प्रयोग करेक्ट होगा, आर का प्रयोग हम नहीं करेंगे, तो यहाँ किसका प्रयोग करेक्ट होगा जी, इसका। ठीक, the headmaster and teacher, मतलब हेडमास्टर और टीचर एक ही व्यक्ति है, इस कारण सिंगुलर वर्ब किसका, इज और आर में से इज का प्रयोग हम करेंगे, is present in the class. ठीक, तो इस तरह से हमारा सेंटेंस करेक्ट होगा। दूसरा देखिए भाई, द पोएट एंड थिंकर, दो सिंगुलर नाउन एंड के द्वारा जुड़ा हुआ है, और एक देखिए एक के पहले क्या है जी, आपका द का प्रयोग, आर्टिकल का प्रयोग किया गया है। तब आपका द पोएट एंड थिंकर दोनों क्या है, एक ही व्यक्ति है, इस कारण यहाँ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। तो किसका करेंगे जी, हमारा हैज का प्रयोग करेक्ट होगा।
ठीक, तो, तो देखिए the head master and teacher is present in the class, the poet and thinker has written this book. तो ये दोनों सेंटेंस हमारा इस तरह से करेक्ट होगा। ठीक, परंतु देखिए भाई, अगर आपका दोनों सिंगुलर नाउन के पहले आर्टिकल का प्रयोग है, समझ पा रहे हैं, जैसे हमने इसमें देखा था कि आपका दो सिंगुलर नाउन है, एक के पहले आर्टिकल का प्रयोग किया गया था, लेकिन अगर आपका दो सिंगुलर नाउन है और दोनों के पहले अगर आपका आर्टिकल का प्रयोग किया गया, जैसे देखिए टीचर और हेडमास्टर दो सिंगुलर नाउन है, दोनों के पहले आर्टिकल का प्रयोग किया गया है, तब, तब ऐसे केस में आपका अलग-अलग व्यक्ति का बोध होता है, अलग अलग व्यक्ति का बोध होता है, या दोनों व्यक्ति क्या होता है जी, अलग-अलग होता है। इसमें देखिए भाई एक ही व्यक्ति होता था, दोनों जो सिंगुलर नाउन था, लेकिन इसमें इस केस में आपका दोनों जो है अलग-अलग व्यक्ति होगा, और चूंकि अलग-अलग व्यक्ति का बोध होता है इस कारण इसमें हम प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। क्या आप समझ पा रहे हैं? ठीक, अगर आपका दो सिंगुलर नाउन है, दोनों का पहले आर्टिकल का प्रयोग किया गया, जैसे देखिए दो सिंगुलर नाउन, दोनों को पहले आर्टिकल का प्रयोग, तब आपका दोनों व्यक्ति क्या होगा, अलग-अलग व्यक्ति होगा। क्योंकि अलग-अलग व्यक्ति है इस कारण हम प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। ठीक, तो देखिए भाई यहाँ आपका the head master and teacher, the head master and the teacher, यहाँ आपका प्रयोग होगा किसका जी, आर का, तो are present in the class. उसी तरह देखिए the poet and the thinker written this book, तो यहाँ आपका हैव का प्रयोग करेक्ट होगा। ठीक, तो समझ पा रहे हैं यहाँ आपका द हेड मास्टर और द टीचर दोनों अलग-अलग व्यक्ति है, इस कारण आर का। The poet and the thinker, ये आपका दोनों अलग-अलग व्यक्ति है, इस कारण आपका हैव का प्रयोग। ठीक, तो क्या ये बातें स्पष्ट हुई? ठीक, इसको आपको याद रखना है भाई। ठीक, चलिए इसके बाद तीसरा पॉइंट हम देखते हैं। तीसरा पॉइंट देखिए भाई, अगर आपका कोई वाक्य में दो सब्जेक्ट जो है conjunction as well as with, together with, along with, like, unlike etcetera, इस तरह के कंजंक्शन से अगर आपका कोई दो सब्जेक्ट जुड़ा हुआ है, तब हम, तब हम जो वर्ब का जो प्रयोग करते हैं, जो हम वर्ब का प्रयोग करते हैं वो हमेशा पहले सब्जेक्ट के अनुसार होता है, पहले, पहले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। क्या बात समझ में आ रही है? अगर आपका दो सब्जेक्ट जो है as well as, with, together with, along with, like, unlike etcetera, इस तरह के कंजंक्शन से जुड़ा हुआ है, तब हमारा जो वर्ब जो होगा वो पहले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। जैसे एग्जांपल से समझिए, he as well as I dash reading. ठीक, तो मैंने क्या बताया था जी, अगर आपका conjunction as well as, with, together with इस तरह से जुड़ा हुआ है आपका दो सब्जेक्ट, तब हम, तब जो हमारा जो वर्ब होता है वो पहले सब्जेक्ट के अनुसार होता है। तो देखिए भाई यहाँ जो आपका वर्ब आएगा वो आपका पहले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। तो यहाँ देखिए किसका प्रयोग होगा जी, इसका कि एम का, तो ही के साथ हम किसका प्रयोग करते हैं, तो इज का प्रयोग करते हैं भाई। ठीक, तो यहाँ जो आपका इज जो आएगा भाई वो आपका पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगा।
उसी तरह से दूसरा देखिए भाई, आपका Mister Gupta with his friends dash come to see me. तो देखिए भाई, यहाँ भी जो आपका, यहाँ जो आपका वर्ब जो आएगा वो आपका पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आएगा। तो देखिए भाई, मिस्टर गुप्ता आपका क्या है जी, सिंगुलर है। तो देखिए भाई, यहाँ हैव, यहाँ आपका हैव और हैज़, तो हैज़ किसके साथ प्रयोग करते हैं, तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ, सिंगुलर नाउन के साथ करते हैं। तो ये आपका यहाँ आ जाएगा क्या जी, हैज़। तो क्या बात स्पष्ट हो रही है? अगर आपका कोई दो सब्जेक्ट ये कंजंक्शन के द्वारा जुड़ा है, तब जो आपका वर्ब जो होगा वो आपका पहले सब्जेक्ट के अनुसार होगा। ठीक, पहले सब्जेक्ट के अनुसार। जैसे देखिए भाई, ही, ही के कारण यहाँ आपका आया क्या, इज. मिस्टर गुप्ता के कारण आपका यहाँ आया क्या, हैज़। ठीक, तो इस तरह से हमारा सेंटेंस बनेगा। दूसरा पॉइंट देखिए भाई, अगर आपका दो सब्जेक्ट जो है कंजंक्शन आपका आइदर और, neither nor, not only but also के द्वारा अगर जुड़ा हुआ है, तब जो आपका जो वर्ब आएगा, जो आपका वर्ब आएगा वो आपका दूसरे सब्जेक्ट के अनुसार होगा, दूसरे सब्जेक्ट के अनुसार होगा। क्या बात समझ में आ रही है? ऊपर वाले में हमने देखा था वर्ब जो होता है वो पहले सब्जेक्ट के अनुसार था, ठीक। लेकिन आपका अगर कंजंक्शन आइदर और, neither nor, not only but also है, तब जो हमारा वर्ब होगा वो दूसरे सब्जेक्ट के अनुसार होगा। जैसे देखिए, आइदर ही और I dash done this work. तो देखिए भाई, ये आपका पहला सब्जेक्ट, ये आपका दूसरा सब्जेक्ट, तो यहाँ जो वर्ब जो होगा आइदर और के साथ आपका जो वर्ब होगा वो सेकंड सब्जेक्ट के अनुसार होगा। तो देखिए भाई, आई के साथ किसका प्रयोग करते हैं जी, हैज़ का करते हैं कि हैव का करते हैं? हैज़ का करते हैं कि हैव का करते हैं? तो हम हैव का करते हैं भाई। तो देखिए हमारा सेंटेंस कैसे बनेगा, आइदर ही और I have done this work. उसी तरह से देखिए भाई, neither you nor he dash playing. तो देखिए भाई, नाइदर नॉर से जुड़ा हुआ है हमारा दो सब्जेक्ट, तो हमारा जो वर्ब होगा वो सेकंड सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा। तो ही के साथ हम किसका प्रयोग करते हैं जी, आर का करते हैं या इसका करते हैं? तो भाई हम ही के साथ इसका प्रयोग करते हैं, ठीक। तो neither you nor he is playing. तो क्या बात समझ में आ रही है? ये अगर आपको दिखा दो सब्जेक्ट इनके द्वारा जुड़ा हुआ ये वाले conjunction as well as with, together with etcetera, ठीक, तब हमारा जो वर्ब होगा वो पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा। लेकिन अगर आपका आइदर और नाइदर नॉर इस तरह का सब्जेक्ट कंजंक्शन दिखा, तब हमारा जो वर्ब होगा वो सेकंड, सेकंड सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होगा, ठीक। चलिए भाई तीसरा पॉइंट देखते हैं। अगर हमारा देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन या इंडेफिनिट प्रोनाउन है, मतलब वाक्य में हमें अगर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन या इंडेफिनिट प्रोनाउन मिल रहा है, जैसे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन के अंदर क्या क्या चीजें आती है आपका, जैसे आपको दिखा ईच दिखा, एवरीवन, नाइदर, नन, एनीवन, इस तरह का। ये होता है क्या हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। उसी तरह से इंडेफिनिट प्रोनाउन क्या होता है जी, समवन, समबडी, नोबडी, एनीबडी, ये सारा हमारा होता है क्या, इंडेफिनिट प्रोनाउन। ठीक, तो ये अगर आपको दिखा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन या इंडेफिनिट प्रोनाउन कोई वाक्य के सेंटेंस में, मतलब कोई वाक्य में, तब हम इसके साथ प्रयोग करते हैं किसका, सिंगुलर वर्ब का। हमेशा सिंगुलर वर्ब का हम प्रयोग करते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, ईच बॉय डैश प्लेइंग, तो देखिए भाई ईच, उसी तरह देखिए someone dash done this, done his work, तो देखिए भाई यहाँ आपका समवन, यहाँ आपका ईच, ये क्या है जी, आपका डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है, ये आपका इंडेफिनिट प्रोनाउन है, तो इनके साथ हम करते हैं किसका, सिंगुलर वर्ब का। तो देखिए भाई यहाँ हमारा इसका प्रयोग करेक्ट होगा और यहाँ आपका देखिए भाई हैज़ का प्रयोग करेक्ट होगा। क्या बात समझ में आ रही है? ईच समवन, ये हमारा क्या है जी, डिस्ट्रीब्यूटिव और इंडेफिनिट प्रोनाउन है, तो इनके साथ हम सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं भाई। तो each boy is playing, someone has done his work. ठीक, चलिए भाई अगला पॉइंट है, देखिए भाई बोथ, मैनी, सेवरल, ये क्या है जी, ये इटसेल्फ क्या है, बहुवचन है, प्लूरल है भाई। ये इटसेल्फ क्या है, बहुवचन है, प्लूरल है। ठीक, तो इनके साथ हम हमेशा प्लूरल नाउन और प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए बोथ बॉयज आर प्लेइंग, तो देखिए भाई बोथ, देखिए ये क्या है जी, बहुवचन है, इनके साथ हमने प्लूरल नाउन और प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया। उसी तरह देखिए भाई मैनी, इनके साथ प्लूरल नाउन और प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया। ठीक, तो क्या बातें स्पष्ट हुई, इनके साथ हम किसका करते हैं, तो प्लूरल नाउन और प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। ठीक, ये दो एग्जाम्पल। ठीक, तो आज के लिए भाई इतना ही। आई होप ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। ठीक, अगर आपको ये क्लास अच्छा लगा है तो please like share and subscribe ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।